सबी कुछ जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है जैन रियक्शन्स पर आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छोंगे तो आज हम आपके लिएक लेटेस्ट एक इंपोर्टेंट और एक बहुत ही संगीन मुद्दे पे एक वीडियो लेकर आया है जिसमें अदनी है उन्होंने फत्वा जारी किया कि अब गजवाहिं होना चाहिए यानि कि जितने भी नॉन इस्लामिक लोग है यानि खासकर हिंदू, क्रिश्चिन और सिख उनको मार देना चाहिए तो ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिले भारत माता की जय, जय जय श्री राम हर हर महा देर। सलाम भी कर देती हूँ आज, अस्सलाम अलाइकुम रह्मतुल्ला अले वबरकात हूँ सबसे पहले तो मैं गायतरी जी आपको ये बताना चाहूंगी, कि मैं पिछले नौ साल से गला फाड़ फाड़ करके चिला रही हूँ, मैं जानती हूँ कि एस्थेटिकल और बहुत क्लासी वर्ड नहीं है ये, लेकिन आज बोलना पड़ रहा है, कि गला फाड़ फाड़ कर के चिला रही थी, कि गजवाए हिंद सिर्फ लाल टोपी वाला जायद नहीं चाहता था, बेनजर घुट्टू नहीं चाहती थी, लशकर तैबा नहीं चाहता था, यासीन मलिक नहीं चाहता था, यासीन मलिक के साथ-साथ, कश्मीर में बैटे उमर अब्दुल्ला मुफ्ती के साथ साथ, कॉंग्रेस पार्टी के साथ साथ, असदुद्द्दिन जोडा वेसी के साथ साथ, दारु उलूम के साथ साथ, भारत में रह रहे पल पुसा रहे मुसल्मान भी घजवाए हिंद चाहते थे। बिल्लो रानी बिलावल भुट्टू ने गोवा की मिटिंग को कवर अप करने के बाद पाकिस्तान के सरजमीन पर जाकर कहा था कि अब तो गजवाय हिंद होना चाहिए क्योंकि भारत के मुसल्मान कॉंग्रेस की सरकार में बहुत खुश थे और अभी मोदी जी की सरकार में ख क्युक्ति रुच्छा है पर मुझे कोई tolerance हिंदु करना नहीं चाह रहा था तोलरेंस और पेशांस वाला हिंदू कहरता दा नहीं डीदी ऐसा थोड़ी होता है घजवाय हिंद खोड़ी हो जाएगा यहां के मुसल्मान यहां का नमक खते हैं घजवाय हिंद थोड़ी तिहां कि तब सार्व कर रहे हैं यह सब इंडिकेट कर रहे थे गजवाए हिंद के लिए ये सब बताना चाहिए थे कि अब घजवाय हिंद होना चाहिए नहीं तो मुसल्मान असुरक्षित हो जाएंगे भारत में मैं कह रही थी लोग मान नहीं रहे थे लेकिन आग जब डारुल उलूम के मदनी साहब ने एलानिया फत्वा जारी किया और सुबह सुबह जब मैं सूरत से रिटन आ रही थी महा आत्माबाजी कर रहे थे हिंदू हो करके भी उनको मैं फॉन करके पूछू कि बैया अब बताओ क्या मदनी साहब और दारुलूम पाकिस्तान में हैं कराची में हैं या लाहूर में हैं तो फिर मैंने सोचा कि नहीं मीडिया पर ही बैट करके बात करूंगे इस बारे में डॉक्टर इसरार एहमद उन्होंने भी गजवाय हिंद पर अपने यूट्यूब चानल पर पूरा का पूरा तफिरा डाला ता और उन्होंने बताया था कि दो ग्रूप मिल करके कैसे नॉन इस्लामिक बिलीवर को खतम करेगा यहां तक कि उन्होंने ये भी बताया था हुल करके एक ESOBAY हैं वह वह जग है जिसमें प्रॉफिट महम्मद नहीं रहेंगे लेकिन प्रॉफिट महम्मद को मानने वाले लोग आप जैसे हिंदूओं का गला रहतेंगे वो भी गजवाय हिंद होगा वो भी गजवाए हिंद होगा अब आती है बात कि क्या किसी को पता नहीं है बैटल अफ ट्रेंच के बारे में जिसको गजवाए खांदाफ कहा जाता है क्या किसी को पता नहीं है गजवाए अल-एहजब के बारे में जो खुरान में जिक्र है क्या सही अलबुखारी का वॉल्म नमबर फॉर बुक नमबर फिप्टी टू और नमबर फॉटी वन इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा है तु पाटिसिपेट एवरी मुस्लिम जिहाद इन अल्लाहस का उस उनको खतम करो जो लाइलाहा पर यकीन नहीं करते हैं उ तो अल्लाह तबारक ताला को और उसके प्यारे रसूल को नहीं मानते हैं यह मैं नहीं बोल रही है यह हदियत बोल रहा है अब आती है बात कि अगर सम्विधानिक तरीके से देखा जाए तो फत्वा है नो प्लेस इन इंडिपेंडेंट भारत अंडर दी क्याति की में ही भारत के हर एक व्यत्ती ने अपने आप को सम्विधान पर समर्पित कर दिया था जिसमें कई मुसलमान भी मेंबर नर थे और उन्होंने भी सीखनेचर किया है ओरिजिनल कॉंटिटूशन की कि इन द्हcribed कर दीद तो फिर यह फतवा आया कहा Kang naru मैं आपको बताना चाहूंगी के गजवतुल हिंद गजवतुल हिंद जो है वो जिहादिस्ट ग्रूप अलखाइदा लश्कर-ए- तैबा हिजमुल मुझाहिदीन जैसे लोग इसको बहुत महत्व देते हैं और गजवतुल हिंद वो करना आज से नहीं चाहते थे 1989 से वो करना दारूलूम की बात हो रही है तीन सो मदर्सें इंक्लूडेंग यही दारूलूम अधनी साहब का इल्लीगल उत्तर परदेश में घोशेद कर दिया गया था जब सर्वे रिपोर्ट आया था तो पता चला था कि दो तीन में रह रहा मतनी साहब का दारुल उलूम भी इल्लीगल है अवैद है जिसको बंद कर देना चाहिए और समविधानिक तरीकर से कई बार ऐसे फत्वा दारुल उलूम की तरफ से आये हैं जो अवैद और जो इल्लीगल और और कॉंस्टिटूशन के बाहर साबित हुआ है अब मैं आपको कहना चाहूंगी कि जमायतुल उल्मा ने मैसिफ ग्यादरिंग की थी कुत्व मिनार के बाहर में जो कुत्व मिनार के बाहर बोर्ड लगा हुआ है कि मोगलों ने 27 मंदिरों को तोड़ा था यह आज भी लिखा पर बिख भी उन्होंने को अपना अजेंडा बनाया था और वहां पर गयानवापी के लिए उन्होंने विरोध किया था और पुरी गैदरिंग दारोल लोलूम ने बनाई थी दो साल पहले इसी दारोल लोलूम का वेबसाइट जो है वो बैं कर दिया गया था और खानूनी तरीके से बैन किया गया था यहां तक कि the honorable supreme court of India को भी intervene करना पड़ा था कि इनके फत्वों से जिहादीस्ट जो होते है terrorism minded जो होते हैं जो criminal minded होते हैं जो diabolic criminal minded persons होते हैं उनको provocation मिलता है इसलिए इस वेबसाइट को बैन करना चाहिए जिस पर अश्रफ उस्मानी ने सजेशन देने का website और हमने इसलामिक एतबार से सजेशन दिया था अब एक साल पहले यही मतनी साहब ने यही मतनी साहब ने हाँ आपने बहुत अच्छा रोहिंग्या मुस्लिम आपने UPATS का अंकवर्ड निकाला है एक साल पहले दारोल उलूम दियोबन ने एक फत्वा जारी किया था जिसमें कहा था कि इसलामिक किताब खुरान पढ़ने के दौरान कोई भी भाशा कोई भी लैंग्वेज कोई भी इस सब्सक्राइक नहीं होगी मदर्से में क्योंकर इस बात की इजाज़त ना ही इसलाम डेता है और ना ही दारोल उलूम देगा पांत साल पहले दारोलिम का एक और पत्वा काफी चचे में आया था काईद्रीजी काफी चर्चे में आया था और यहां तक कि directement कर वे क्या कर रहे हूं तो मक्का ने भी बोल जा रहे हो कि एले मदमी साहब ने का था कि मल्द कर और आरत किसी ढ़ी जगा किसी भी थेस्टीबल में किसी भी में किसी बींविटेशन में एक साथ नहीं जा सकते हैं यहां तक के मर्द और उरत एक साथ बैठ करके खा भी नहीं सकते हैं अब उस मर्द और उरत में क्वा उसकी धरम पत्नी उसकी एहली या बीवी हो या बाप और बेटी हो पर एक साथ कहीं पर भी नहीं जा सकते हैं और एक साथ बैठ कर खा भी नहीं सकते हैं क्योंकि दारोल उलूम के हिसाब से औरतों की जो मान मर्यादा है वो एड़ियों के नीचे हैं जन्वरी एंड एंड आपके मन्थ दारोल उलूम के मतनी सहब ने 2024 में फत्वा जारी किया था कि जितनी भी लड़कियां प्रोफेशन में चाहे वो वकील हैं जज हैं बैरिस्टर हैं स्विमर हैं स्पोर्स परसन हैं कुछ भी हैं उनको हिजाब पहनना पड़ेगा नहीं तो हम लोग इसलामिक शर्या के हिसाब से बहुत कड़ा फत्वा हम लो ही करने देते हैं चाहे वो चाइल्ड प्रोटेक्शन के दुवारा एंसी पीसी आर हो चाहे वो सेंच्रल गवर्मेंट का कोई ब्यूरोक्रेट या डिप्लोमेट हो जाहे वो एडुकेशन डेपार्टमेंट का आईएस आईपीएस ओफिसर हो चाहे वो खुद माइनोरिटी काबिनेट मंतरी हो जाहे वो स्टेट का माइनोरिटी मिनिस्टर हो आकर इन मदर्सों में एंटर करने से पहले मीडिया को इस मीडिया से ले करके आईएस ओफिसर से ले करके एडुकेशन डिपार्टमेंट से ले करके काबिनेट मंतराले से ले करके सब को इतने चपल क्यों गिसने पड़ते हैं इस मदर से के भीतर हो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और अमेशा की तरह नाजिया लाइख खांजी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफे पसंद आया होगा जहां पे आपने देखा कि कैसे नाजिया जी ने इ हिंदू जो कि ये कहते हैं कि नहीं नहीं भारत के मुसल्मान तो ऐसे नहीं चाहते हैं वो हमारे साथ मिल जुलके रहना चाहते हैं ये उनके लिए एक आई ओपनर होना चाहिए जहां पे आपने देखा सामने सामने दियोबंद के मंदी ने ये कहा कि गजवा हिंद होना चा ताकि मैं आपके लेटेस्ट, इंट्रॉस्टिंग और इंपोर्टेंट वीडियो लाते रहे तो चलिए, फिर मिलेंगे ऐसी किसी जवदस वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए, जै हिंद, जै भारत